साहिल साहब देखिए, ये ऐसे ही है ना कि मसलन अगर हर हलाल चीज लाजमन खानी है मोहम्मद ने, then every हलाल चीज has to be eaten by Muhammad. अब छिपकली हलाल है, लेकिन मोहम्मद ने कहा मैंने नहीं खानी, क्यों?
जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे channel ExMuslim Sahil Official पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा।
साहिल साहब, मोहम्मद साहब ने हर हलाल चीज कब खाई है?
हाँ,
देखिए, अगर शहद हलाल है और मोहम्मद ने उसको अपने ऊपर फॉरबिड कर दिया, नहीं मैंने नहीं खाना भाई, ठीक है, तो फिर मोहम्मद साहब को छिपकली भी खानी चाहिए थी। सही मुस्लिम की हदीस है कि मोहम्मद साहब के लिए छिपकली बारबेक्यू करके लाई गई, तो मोहम्मद साहब ने कहा हाँ हाँ ये हलाल है मगर मुझे पसंद नहीं है, मैं नहीं खाऊंगा। तो फिर इस छिपकली ना खाने के ऊपर आयत क्यों नहीं आई?
एग्जैक्टली।
राइट? देखिए साहिल साहब, देखिए ये ऐसे ही है ना कि मसलन अगर हर हलाल चीज लाजमन खानी है मोहम्मद ने, then every हलाल चीज has to be eaten by Muhammad. अब छिपकली हलाल है, लेकिन मोहम्मद ने कहा मैंने नहीं खानी, क्यों? तो फिर इसके ऊपर भी आयत आनी चाहिए थी। अच्छा, इससे पहले कि लोग कहें यार एडम बोल रहा है, मैंने हालांकि हदीस दिखा दी हुई है, लेकिन जस्ट साहिल भाई के टॉपिक को स्ट्रेंथन करने के लिए मैं दिखा रहा हूँ दोबारा से, ताकि आप लोग ये ना कहो कि यार मैं झूठ बोल रहा हूँ। ये सही मुस्लिम की हदीस है 1944। ये कहती है, Umar reported that there was some person with Allah apostle from among his companions, Saad being one of them. Saad के साथ मोहम्मद साहब आए थे। There was brought to them a flesh of lizard, छिपकली का गोश्त लाया गया। When a lady among the wives of Allah apostle said, तो मोहम्मद साहब की बीवियों में से एक बीवी ने कहा, like imagine this is how it is written, बीवियों में से एक बीवी ने कहा, it is the flesh of the lizard, ये छिपकली का गोश्त है। Thereupon Allah messenger said, उसकी वजह से मोहम्मद साहब ने कहा खाओ खाओ, हलाल है हलाल है, मैंने नहीं खाना, मैंने नहीं खाना, मेरे लिए हराम है। तो भाई फिर इसके ऊपर भी अल्लाह की आयत आनी चाहिए थी साहिल भाई, शहद के ऊपर आ गई थी, इस पे भी आनी चाहिए थी।
बिल्कुल आनी चाहिए थी। अच्छा, ये मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं कि हमारे 99% मोमिन हजरात को ये पता ही नहीं होगा कि islam में छिपकली खाना हलाल है।
तो
अभी वो कोई चाइनीज वीनीज लोगों को देख ले, और मैं देखता हूँ, रील्स देखता हूँ इंस्टा पे, वहां पे अगर कोई इस तरीके की वीडियो होती है, वो जो हमारे चाइनीज हजरात है वो कुछ भी खा लेते हैं, जिंदा सांप खा लेते हैं, और वो क्या कहते हैं उसको, कीड़े वीड़े जो आते हैं इंसेक्ट्स, वो भी खा लेते हैं। तो उसके कमेंट बॉक्स में आप चले जाओ खाली, अल्हम्दुलिल्लाह I am Muslim, अल्हम्दुलिल्लाह I am Muslim.
<laughs>
मैं कहता हूं कि अगर वो छिपकली खाते हुए देख लेना किसी चाइनीज को, तो वहां पे भी लिखेंगे अल्हम्दुलिल्लाह I am Muslim, I am Muslim, लेकिन उनको पता ही नहीं है कि छिपकली खाना तो islam में हलाल है। प्राउड टू बी मुस्लिम, सही कहा आपने समर भाई, प्राउड।
दमक हलाल है, दमक हलाल है।
ये तो समझो कि यहाँ पे मुर्तदों के चैनलों पे इनको बताया जा रहा है कि भाई क्या क्या है तुम लोगों के अंदर।
तो सर मकसद इस वक्त like let's go back to the topic. मकसद इसको दिखाने का ये नहीं है कि यार तुम लोग छिपकली खाओ या ना खाओ, राइट? मकसद ये है कि एक हलाल चीज है छिपकली, मोहम्मद ने खुद कहा हलाल है, तो उसके ऊपर तो आयत नहीं आई, लेकिन जब शहद के ऊपर बात आ गई तो अल्लाह आयत भेजेगा, और वो भी ऐसी आयत भेजेगा कि साहिल साहब अगर आप उसी सूरत की चौथी आयत पढ़ें तो फिर जनाब आप देखें कि क्या हो रहा है।
हाँ हाँ हाँ
अगर तुम औरतें मोहम्मद के खिलाफ खड़ी हुई तो अल्लाह तुमसे लड़ाई करेगा।
हाँ हाँ।
अब लेकिन अल्लाह नाकाफी है भाई, लिहाजा जिब्राइल भी लड़ाई करेगा।
<chuckles>
जिब्राइल सर, जिब्राइल इतना बड़ा है, हजरत आयशा की हदीस है, इतना बड़ा है कि उसका पांव जमीन पे होता है तो आसमान सर पे होता है, तो पर इतने बड़े बड़े हैं कि सूरज की रोशनी छुप जाए, इतने बड़े बड़े पर है, इतना बड़ा जिब्राइल, वो भी इन दो औरतों के लिए नाकाफी है। तमाम सालेह मोमिनीन, यानी दुनिया के सारे मोमिन भी इन दोनों लड़कियों के साथ लड़ेंगे, छोटी सी लड़कियों के, और फिर भी नाकाफी हुए तो तमाम फरिश्ते, यार कुछ छोड़ा ही नहीं यार साहिल, कुछ भी नहीं छोड़ा। लाइक पहले जिब्राइल, अल्लाह, फरिश्ते, तमाम मोमिनीन, लाइक यार कुछ तो छोड़ दो यार। ये चौथी आयत पे जाए ना सर इसकी।
अच्छा जी ये हाँ, तीसरी और चौथी दोनों इकट्ठी देख लेते हैं। और इसमें देखिए, इसमें भी गौर व फिक्र करने वाली बात है हमारे मोमिन हजरात के लिए कि ये इतनी बड़ी गैलेक्सी, इतना यूनिवर्स, इतना बड़ा यूनिवर्स के यार कितने लाइट ईयर्स दूर जो है उसके आगे क्या है। साइंटिस्ट भी अभी तक वो तहकीक में है कि भाई आगे क्या है, आगे क्या है, आगे क्या है। ये उसका खुदा अल्लाह, सो कॉल्ड खुदा, वो इस तरीके की बात कर रहा है। क्या बात कर रहा है देखो, उर्दू पढ़ते हैं सीधा, तीसरी आयत इसकी है वही सूरे की। फिर जब इस बीवी ने वो राज जाहिर कर दिया और अल्लाह ने नबी को इसकी इतला दे दी, तो नबी ने इस पर किसी हद तक खबरदार किया और किसी हद तक इसे दरगुजर किया, यानी छुपा लिया। इंग्लिश में देखें तो आप ignored a part, ठीक है, he made known part of it and ignored a part, ठीक है, he confirm part of it keeping the rest to himself, बताया नहीं, छुपा लिया, ठीक है। फिर जब नबी ने इसे ये बात बताई तो इसने पूछा, आपको इसकी किसने खबर दी? नबी ने कहा, मुझे उसने खबर दी जो सब कुछ जानता है और खूब बाखबर है। भाई चल क्या रहा है ये कौन सा, ये क्या चल रहा है, ये लोगों की हिदायत की किताब में ये कौन सी गॉसिप चालू है इधर? इसने बताया, छुपाया, उसने बता दिया, थोड़ा सा पार्ट छुपा दिया, ये चल क्या रहा है भाई? अच्छा, चौथी आयत भी देख लेते हैं, हिंदी पढ़ लेते हैं एडम साहब, हमारे जो हिंदी दर्शक है उनको भी जरा समझ में आए कि लिखा क्या है।
हाँ हाँ, हिंदी पढ़े।
और उस समय को याद करो जब नबी ने अपनी किसी पत्नी से गोपनीय रूप से एक बात कही।
कौन से रूप से?
जैसे वो गोपनीय, सीक्रेट,
ये रूप धारण किया गोपनीय रूप से। <laughs> ये क्या हो रहा है?
जैसे गुप्त रोग होता है ना एडम साहब, यहाँ पे गुप्त रोग के कई सारे दवाखाने होते हैं गुप्त रोग के, तो इसी तरीके से गोपनीय रूप से।
हाँ अच्छा, हाँ हाँ, वाह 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 वाह
<laughs> यार मोमिनो थोड़ा सोचो यार, ये किस तरीके की तुम्हारी किताब है, ये क्या क्या खुदा है यार, ये क्या गॉसिप चालू है।
वाह।
ये देखिए, और उस समय को याद करो जब नबी ने अपनी किसी पत्नी से गोपनीय रूप से एक बात कही, फिर जब उस पत्नी ने वो बात बता दी और अल्लाह ने नबी को उससे अवगत कर दिया, तो नबी ने उस पत्नी को उसमें से कुछ बात बताई और कुछ टाल गए। फिर जब नबी ने उस पत्नी को इसके बारे में बताया तो उसने कहा, ये आपको किसने बताया? आपने कहा, मुझे उसने बताया जो सब कुछ जानने वाला, सबकी खबर रखने वाला है।
यार <laughs> ये क्या हो रहा है यार? मुकालमा तो ये Quran है यार। <laughs> ये क्या है
<laughs>
यार? ये ट्रांसलेशन बहुत मजे की है यार। साहिल एक दफा फिर यार, ये मकालमा एक दफा फिर सुनना है।
यार मोमिनो सोचो यार, मैं फिर से पढ़ देता हूँ, चलो एडम साहब के रिक्वेस्ट पे मैं फिर से, कहाँ चले गया भाई, इधर है, हाँ। अच्छा, एक ये किसने किया ट्रांसलेशन? मौलाना अजीजुल हक अल उमरी। ये हम लोग ने नहीं लिखा है भाई, नहीं तो आप लोग फटक से इल्जाम लगा देते हो कि तुम लोग की चाल है, तुम लोग ये सब करते हो। नहीं, हमने नहीं कुछ किया है, हम सिर्फ जो लिखा हुआ है ऑलरेडी वो आपके सामने पेश करते हैं। क्या कहता है अल्लाह? और उस समय को याद करो जब नबी ने अपनी किसी पत्नी से गोपनीय रूप से एक बात कही, फिर जब उस पत्नी ने वो बात बता दी और अल्लाह ने नबी को उससे अवगत कर दिया, तो नबी ने उस पत्नी को उसमें से कुछ बात बताई और कुछ टाल गए। फिर जब नबी ने उस पत्नी को इसके बारे में बताया तो उसने कहा, ये आपको किसने बताया? आपने कहा, मुझे उसने बताया जो सब कुछ जानने वाला, सबकी खबर रखने वाला है।
यार this is beautiful यार, this is beautiful, <laughs> this is beautiful.
अच्छा, चौथी पे आ जाते हैं अभी।
वाह, what words of wisdom, words of wisdom.
Okay, चौथी आयत क्या कहती है? अगर तुम दोनों अल्लाह से तवज्जो करती हो, सॉरी तौबा, अगर तुम दोनों अल्लाह से तौबा करती हो क्योंकि तुम्हारे दिल सीधी राह से हट गए हैं। अब ये <laughs> यानी बीवी मजाक मस्ती कर रही है अपने शौहर के साथ, उसमें अल्लाह का क्या दखल है भाई? अब बीवी अपने शौहर के साथ मजाक मस्ती भी नहीं कर सकती, सीधा उस पे ऐसा स्टैंप लगा दिया अल्लाह ने कि जैसा तुम जो है सबसे बड़ी गुनहगार हो दुनिया की, कोई तुमने कत्ल व गारत कर दिया है। ये क्या तरीका है इस अल्लाह का? असल में ये कोई खुदा का कलाम नहीं है, ये बात हिट हुई रसूलुल्लाह को कि मेरे साथ ये लोग, मैं सेक्स कर रहा था, एक तो मैं पकड़ा गया, ऊपर से ये लोग मेरे पीछे पड़ गए, मैंने मना किया था बताने के लिए, उसने जाके आयशा को बता दिया। असल में ये गुस्सा रसूलुल्लाह को आया था कि ये लोग एक तो मेरे को पकड़ लिए और दूसरा जो है वो मैंने मना करने के बाद एक ने जो है वो दूसरे को जाके बता दिया। मसला ये था, ये अपनी भड़ास निकाल रहे रसूलुल्लाह, खुदा को क्या लेना देना यार इन चीजों से। तो अल्लाह कहता है अगर तुम, यानी रसूलुल्लाह कहते हैं अगर तुम दोनों अल्लाह से तौबा करती हो क्योंकि तुम्हारे दिल सीधी राह से हट गए हैं, और अगर नबी के मुकाबले में तुमने जुटबंदी की, यानी मिल गई आपस में, तो जान रखो कि अल्लाह इसका मौला है, यानी मददगार है, और इसके बाद जिब्राइल और तमाम साहले अहले ईमान और सब मलाइका इसके साथी और मददगार है। लो भाई, अब वो एक, अगर आप सोचो कि शहद वाली बात है, ये छोटी सी चीज, उस पे अल्लाह इतनी बड़ी बड़ी धमकियां दे रहा है, उसमें सबको इंक्लूड कर दिया।
साहिल भाई आप नहीं समझ सकते यार, आप नहीं समझते। हमारे नबी बहुत बहुत अल्लाह मियाँ के प्यारे थे, इस वजह से।
अच्छा, ये भी अगर देखें ना आप एडम साहब, आपको तो ऑलरेडी पता होगा, अगर आप तफसीर का रुख करें तो असल में ये डायलॉग जो है ना, ये अल्लाह का नहीं था ये।
उमर का था।
हाँ,
<laughs>
ये डायलॉग उमर ने मारा था रसूलुल्लाह को। वो रसूलुल्लाह क्या किए, वो गुस्से में आके जो है वो एक जगह पे अपने आप को कैद कर लिया, एक बाहर जो है वो एक गुलाम को लगा दिया। अब वो हजरत उमर गए, मालूम पड़ा ऐसा, क्योंकि उन्होंने अपनी बेटी से मालूम किया कि इस तरीके का मामला है। तो रसूलुल्लाह के पास उमर गए, 3 बार जो है इजाजत मांगी, रसूलुल्लाह ने मना कर दिया। फिर रसूलुल्लाह ने इजाजत दी। फिर उमर ने बताया कि भाई ये हम तो अपनी बीवियों को बराबर टाइट करके रखे हुए हैं, वो तो हमसे ऊपर नहीं बढ़ती थी, लेकिन ये मदीने वाले लोग जो है इन्होंने अपनी बीवियों को चढ़ा के रखा है और वो उनके ऊपर चढ़ती है। तो ये उसी के असर से हमारी बीवियां जो है, कुरैश की जो औरतें हैं, इनको देख देख के वो हमारे ऊपर चढ़ रही है। फिर
और साथ में उसने ये कहा था कि <clears throat> अल्लाह से मदद लो और अल्लाह इनके खिलाफ खड़ा हो जाएगा और तुम्हें इससे बेहतर औरतें दे देगा।
हाँ
पांचवी आयत में उमर के वर्ड्स एज it is हैं कि अल्लाह तुम्हें इससे बेहतर औरतें दे देगा या मोहम्मद।
हाँ।
उसने वो सीधा पकड़ के islam Quran में डाल दिया। <laughs> That's how it is.
<laughs>
Wait भी नहीं किया, Quran में डाल दिया पकड़ के। <laughs>
तो ये असल में अगर आप थोड़ा सा, अगर मोमिन हजरात अगर अपना जहन लगाए तो सीधी बात समझ में आती है कि ये कोई खुदा का कलाम नहीं है, ये इंसानी फितरत इसमें नजर आती है। और उमर की बात सुनी तो अल्लाह के रसूल ने उसी को अल्लाह का कलाम बना दिया। पर्दे के मामले में भी यही हुआ था, उमर के कहने पे वो पर्दे वाली आयत आई थी, नहीं तो रसूलुल्लाह तो लेके नहीं आए थे।